Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. और आज हम बहुत ही रिक्वेस्टेड टॉपिक पे बात करेंगे, बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत से लोगों का कमेंट्स आ रहा था कि आप अपने बालों का हेयर केयर कैसे करती हैं, जो कि आपके बाल इतने ज़्यादा चमकते हैं और बहुत ही ज़्यादा सिल्की एंड शाइनिंग है। आप देख सकते हो खुद, ये देखिए, ये देखिए। सो फ्रेंड्स, तो हम इसलिए ये वीडियो बनाए हैं और कुछ लोग पूछ रहे थे आप अपने बालों में क्या यूज करती हैं जिससे आपके हेयर ग्रोथ बहुत ही अच्छे हो रहे हैं और बहुत ही अच्छे हैं और बहुत ही हमारे बाल मजबूत हैं। आप देख लीजिए, ये देखिए। तो आपको बताते हैं हम, ये होम रेमेडी है और ये मैंने अपने घर पे ही खुद से तैयार किया है और इसमें कुछ ज़्यादा सामग्री की आवश्यकता भी नहीं है, जो भी आपके किचन में है वही सब है, हम इसमें यूज किए हैं। तो देखते हैं वीडियो में।
तो दोस्तों, आपको ये हमारे टूटे हुए बाल आपको देख के समझ में आ ही रहा है। एक्चुअली में हमारे बाल ज़्यादा टूटते नहीं हैं, हमारे बाल फंस के ज़्यादा उलझ जाते हैं, इसकी वजह से टूटते हैं क्योंकि हमारे बाल बहुत पतले हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं अपने बालों की silky shining and hair fall को कैसे कंट्रोल करें। तो दोस्तों, हम यहाँ पे वीडियो हमसे स्किप हो गया था तो हम पूरा वीडियो शुरू से शूट नहीं कर पाए हैं। हम यहाँ पे लिए थे तीन अंडे और हम उसमें मिला लिए थे कंडीशनर, क्योंकि हमें अपने बालों को स्मूथ करना है, सिल्की करना है, शाइनिंग करना है और हेयर फॉल से बचाना है। क्योंकि हमारे हेयर फॉल इसलिए हो रहे हैं क्योंकि हमारे बाल आपस में उलझ जा रहे हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ पर अपने बालों को अच्छे से कॉम कर लेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो आप जैसे देख सकते हो हमारे बालों की लेंथ कितनी है और हम एक ब्रश की हेल्प से अपने बालों पे अच्छे से अप्लाई करेंगे। और दोस्तों, आप चाहो तो हाथ की भी हेल्प से अच्छे से कर सकते हो या फिर किसी दूसरे दोस्त, बहन, मम्मी, किसी का भी हेल्प लेकर के आप अच्छे से कर सकते हो। और दोस्तों, आपको ये दो से तीन घंटे के लिए रखना है। उसके बाद आप अपने डेली यूज शैम्पू से अपने बालों को यूज कर साफ़ कर लीजिएगा, धुल लीजिएगा। तो यहाँ पे हम अप्लाई कर लिए हैं और आप चाहो तो सेशन वाइज भी अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दो घंटे के लिए आप छोड़ दीजिएगा।
सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और ऐसे ही वीडियो को दे, देखते रहिएगा। और मिलते हैं अपने।